दोस्तों नमस्कार। आपको पता है कि झारखंड में Jharkhand CGL की वैकेंसी आ गई है और करीब 2017 पोस्ट इसमें है, तो एक अच्छी पोस्ट है। इसमें पोस्ट की संख्या बहुत बेहतर है, तो आप इसकी तैयारी में लग जाएं और बेहतर तैयारी करें ताकि आपका सिलेक्शन हो सके। तैयारी करने के दौरान या फिर आप कहें कि जब फॉर्म फिल करेंगे, फॉर्म फिल करेंगे उसके उस समय आपके पास एक समस्या आती है कि लैंग्वेज पेपर कौन सा चूज़ किया जाए, क्योंकि आपको पता है कि ये एग्ज़ाम तीन पेपर में होता है और फर्स्ट पेपर आपका भाषा ज्ञान का है, जिसमें आप कह सकते हैं कि हिंदी और इंग्लिश के साठ साठ प्रश्न आते हैं और आपको वहाँ सिर्फ क्वालिफाई करना है। तो तीस, छत्तीस प्रश्न, यानी तीस परसेंट आपको करने हैं वहाँ पर कम से कम। तो ये कर लेना बहुत टफ नहीं होता, कर सकते हैं आप, कर लेंगे आप। लेकिन समस्या तब आती है जब आप पेपर टू का सिलेक्शन करते हैं और तब एक उहापोह की स्थिति होती है, एक असमंजस की स्थिति होती है, एक उधेड़बुन की स्थिति होती है कि कौन से भाषा पेपर को यहाँ पर चूज किया जाए। तो हम थोड़ा सा आपका हेल्प कर देते हैं कि आप चूज जब करने जाएं भाषा को तो किस आधार पर चूज करें। उसके पहले हम देख लेते हैं कि पेपर टू में आप जानते हैं कि जनजातीय और क्षेत्रीय भाषा आपको एक चूज करना है और इस बार इसमें हिंदी और अंग्रेजी को शामिल कर लिया गया है। तो हिंदी और अंग्रेजी वाले बच्चे भी आप बेहतर कर सकते हैं या फिर इस उनके लिए अच्छी चीज़ हो गई है। उर्दू, संथाली, बांग्ला, मुंडारी, हो, खड़िया, कुडुख, कुरमाली, खोरठा, नागपुरी, पंचपरगनिया, उड़िया और संस्कृत ये भी शामिल हैं इस भाषा में। तो आप इन तमाम भाषाओं में से किसी एक भाषा का चयन कर सकते हैं। और चूँकि ये दो घंटे का एग्ज़ाम होगा और सौ प्रश्न यहाँ से होंगे और चूँकि इससे मेरिट भी बनना है, ये पेपर टू का सौ प्रश्न और पेपर थ्री का डेढ़ सौ प्रश्न, यानी ढाई सौ प्रश्न से आपका मेरिट भी तय होना है, तो इसमें आपको बेहतर परफॉर्म करना होगा। तो बेहतर परफॉर्म कैसे करें, तो उसके लिए ज़रूरी है कि आप सही भाषा को चूज़ करें। और सही भाषा पेपर को चूज़ करने के लिए क्या करें तो उसे आप देखें। मैं आपसे एक बात ये कर रहा कि आपको जिस भी भाषा में इंटरेस्ट है आप पहली बार उसे चूज़ करें, यानी आप जो पहला फैक्टर रखें अपने इंटरेस्ट को रखें। चाहे आप इन भाषाओं में से, अगर मान लीजिए आपका हिंदी में इंटरेस्ट है या इंग्लिश में है या खोरठा में है या नागपुरी में, आपको जिस भाषा में इंटरेस्ट है आप उस भाषा को चूज़ करें। पहला फैक्टर आप अपने इंटरेस्ट को दें। दूसरा, आप अगर उस भाषा को पहले से कुछ पढ़े हैं या पहले भी पढ़े हैं तो उस भाषा को भी आप प्राथमिकता दे सकते हैं चयन करने में, ताकि आप, चूँकि आपको कुछ नॉलेज उसके बारे में पहले से है, आपने पहले पढ़ा है, तो फिर उस भाषा को पढ़ने में, उसकी तैयारी करने में आपको सहूलियत होगी। हाँ, मैंने ये माना कि उस भाषा का सिलेबस थोड़ा सा दूसरे भाषा की अपेक्षा लंबा हो, अगर है भी तो भी आप, चूँकि आपको, आप उसमें इंटरेस्टेड है और चूँकि आपने उस भाषा को पहले भी पढ़ा है तो उस भाषा का चयन आप करें, आपके लिए बेहतर होगा। और चूँकि यहाँ पर एमसीक्यू होगा, मल्टी चॉइस क्वेश्चन होंगे, ऑप्शनल क्वेश्चन होंगे, तो आपको चूज करना है। तो ओ एम आर सीट पर जो आपके मार्क्स मिलेंगे वहाँ पर कहीं से भी पक्षपात करने की बात संभव है ही नहीं, क्योंकि जांच तो कंप्यूटर करेगा, तो ऐसे में पक्षपात नहीं होगा। आप जितने रंगेंगे, जितना कलर करेंगे, जितना आप सही करेंगे, उतने मार्क्स तो आपको मिलेंगे ही मिलेंगे। हाँ, ये समस्या आती है, या फिर ये आप कह सकते हैं कि मान लीजिए JPSC में जहाँ पर सब्जेक्टिव क्वेश्चंस होते हैं, वहाँ पर अगर कोई कॉपी चेक कर रहा तो वो किस मेंटलिटी का प्रोफेसर है या आदमी है जो चेक कर रहा, तो हो सकता है कि वो खोरठा को प्यार करता हो और हिंदी वाले को कम कम अंक दे या कम मार्क्स दे दे, या इसी तरह से और भी, तो वहाँ पर दिक्कतें हो सकती हैं। पर चूँकि MCQ है तो आप यहाँ पर एकदम जो आपके इंटरेस्ट का विषय है, जो भाषा है और जिसमें आपने पहले भी पढ़ा है, चाहे वो खोरठा ही क्यों ना हो, चाहे वो हिंदी क्यों ना हो, चाहे वो इंग्लिश ही क्यों ना हो, आप उसे चूज करें। हाँ, थोड़ा अगर लंबा सिलेबस है तो आपके पास समय है, आप उसको पढ़ लें और आप उसमें बेहतर कर सकते हैं। तो इतने सारे भाषा में आप वही चूज करें जो आपके इंटरेस्ट का है और जिसे आपने पहले भी पढ़ा है। और अगर आपको ऐसा लगता है कि आप किसी भी सब्जेक्ट में बेहतर नहीं है, तो फिर आप ऐसे में कोई एक सब्जेक्ट को आप चूज कर लें, उसका उसका सिलेबस देखकर कि जिसका सिलेबस आपको हल्का लगता हो और जिस भाषा की पढ़ने की सहूलियत आपके पास है उस भाषा को चूज़ करें। क्योंकि पेपर टू जो भाषा है जनजातीय क्षेत्रीय भाषा, यहाँ से भी मेरिट बनना है, तो इसका खास ख्याल रखेंगे। मिलते हैं फिर आपसे अगले वीडियो में, वहाँ पर कुछ और बातें आपसे होंगी। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।